नमस्कार, SMZNEWSINDIA देख रहे सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं निधि हाजिर हूं एक बार फिर इस वक्त की बड़ी खबर लेकर, जहां दिल्ली के सीएम अरविंद Kejriwal जो कि तिहाड़ जेल में बंद हैं, उनको लेकर आज हाईकोर्ट में सुनवाई की जाने वाली थी। हाईकोर्ट में सुनवाई के बाद जो फैसला लिया गया, जो जिस फैसले में अरविंद Kejriwal की गिरफ्तारी को सही बताया गया, उसके बाद अरविंद Kejriwal की मुसीबतें और बढ़ती ही जा रही है। अब अरविंद Kejriwal ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया, लेकिन उससे पहले 9 अप्रैल को सुनीता Kejriwal, जो कि अरविंद Kejriwal की पत्नी है, वो जेल में उनसे मिलने गई थी और अपनी पत्नी के साथ उन्होंने एक पत्र अपनी जनता के लिए भेजा था, बाहर में वॉलंटियर जो आम आदमी को सपोर्ट करते हैं उनके लिए भेजा था। क्या उन्होंने संदेश में लिखा है, चलिए आपको पूरी बात बताते हैं। दरअसल दिल्ली के सीएम अरविंद Kejriwal ने एक बार फिर जेल से संदेश भेजा है। दिल्ली के मंत्री गोपाल राय ने इसकी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि मंगलवार 9 अप्रैल को सुनीता Kejriwal सीएम से जेल में मिलने गई थी। बुधवार को सुनीता Kejriwal ने सीएम का संदेश पार्टी नेताओं को दिया है, जिसमें पहला संदेश है सीएम Kejriwal की पत्नी सुनीता Kejriwal से मुलाकात के बाद गोपाल राय ने कहा कि सीएम Kejriwal ने जेल से हमें संदेश भेजा है कि किसी भी विपरीत परिस्थिति में हमें लोगों की सेवा जारी रखनी है, लोगों को दिक्कत ना हो, जितना हो सके लोगों की मदद करें। इसके साथ ही मंत्री ने कहा कि दूसरा संदेश सीएम ने ये दिया है कि वो जेल में इस तानाशाह सरकार की हर तरह की बाधा और अत्याचार को बर्दाश्त करने को तैयार है, लेकिन सबसे जरूरी है संविधान को बचाना, क्योंकि संविधान और लोकतंत्र पर खतरा है। तीसरा संदेश गोपाल राय ने आगे कहा कि अरविंद Kejriwal ने भी संदेश में ये कहा कि बाबा साहेब की जयंती 14 अप्रैल को देश भर में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता तानाशाह हटाओ लोकतंत्र बचाओ अभियान चलाएं। उनके संदेश के आधार पर हमने निर्णय लिया है कि पूरी पार्टी 14 अप्रैल को संविधान बचाओ तानाशाही हटाओ दिवस मनाएगी। हम बाबा साहेब की तस्वीर के सामने संकल्प लेंगे। गोपाल राय ने यह भी बताया कि लोकसभा चुनाव को लेकर पहले से कैंपेन चल रहा है। असम और कुरुक्षेत्र में हमारा कैंपेन चल रहा है। गुजरात में नामांकन होने वाला है। अगले हफ्ते हम डिटेल प्लान बनाएंगे। Bureau report, SMZ news India.